रामसर साइट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और ये जो टॉपिक है अब काफ़ी ज़्यादा मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट और ट्रेंडिंग टॉपिक बन चुका है, क्योंकि अभी हाल ही में रिसेंटली ही हमारे देश में पांच नए रामसर स्थलों को नामित किया गया है। तो इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली ही पूछा जाएगा। तो इस टॉपिक से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे, डिस्कस करेंगे डिटेल में विद टेक्स्ट और फैक्ट के साथ में। और थोड़ी सी हम डिटेल भी जानेंगे कि रामसर साइट क्या है, रामसर कन्वेंशन क्या है, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये जो डिटेल है ये आपके लिए जानना बेहद ही ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं हमारे वीडियो लेक्चर की। मैं वैशाली लोधी और इसी के साथ मैं स्वागत करती हूं आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel free education पर। तो चलिए दोस्तों, रामसर साइट इनको जानने से पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि रामसर कन्वेंशन यानी कि रामसर सम्मेलन क्या है, क्योंकि इस कन्वेंशन में ही एक आधार बनाया गया था कि किन स्थानों को रामसर साइट में शामिल करना है, किनको नहीं करना है, किनको संरक्षण प्रदान करना है, किनको नहीं करना है। तो चलिए हम पहले जान लेते हैं कि आखिर रामसर कन्वेंशन क्या है। तो रामसर कन्वेंशन यानी कि रामसर सम्मेलन जो है यूनेस्को के द्वारा 2 फरवरी 1971 को स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि है। इस संधि, इस सम्मेलन का उद्देश्य क्या था? तो नम भूमि के संरक्षण के लिए ये एक विश्व स्तरीय प्रयास किया गया था। नम भूमि जिसको wetland या फिर आर्द्र भूमि भी कहा जाता है, उसके लिए संरक्षित करने के लिए ये संधि विश्व स्तर पर की गई थी यूनेस्को के द्वारा। और ऐसा कोई wetland जो अंतर्राष्ट्रीय महत्व का होता है उसको ही रामसर साइट कहा जाता है। रामसर साइट के अंतर्गत दोस्तों बहुत से स्थानों को सूचीबद्ध किया गया है जिनको हम आगे चलकर देखेंगे। और दोस्तों ये जो सम्मेलन है कहाँ पर हुआ? तो ईरान के कैस्पियन सागर के तट पर स्थित रामसर शहर में हुआ। इसीलिए इन साइट को रामसर साइट और इस सम्मेलन को रामसर सम्मेलन या फिर रामसर कन्वेंशन कहा जाता है। ये संधि तो दोस्तों 2 फरवरी 1971 को हुई थी, लेकिन इसको लागू कब किया गया? तो 21 दिसंबर 1975 को इसको लागू किया गया था। ये जो कन्वेंशन है भारत में कब लागू हुआ? तो 1 फरवरी 1982 को जो हमारा देश है भारत, वो इस संधि का हिस्सा बना था। अब बात हुई थी यहाँ पर wetland यानी कि आर्द्र भूमि की। तो आर्द्र भूमि एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर जमीन पानी से ढकी हुई होती है, चाहे फिर वो तालाब हो, झील हो, नदी का डेल्टा या फिर समुद्र का किनारा, या फिर ऐसे निचले इलाके जो कि बाढ़ से आच्छादित रहते हैं, या फिर ऐसी जगह जहां पर दलदली गीली मिट्टी पाई जाती है, उन सभी जगह को, उन सभी स्थानों को wetland यानी कि आर्द्र भूमि कहा जाता है। हमारी पृथ्वी पर ऐसे आर्द्र भूमि क्षेत्र जो जैव विविधता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उन महत्वपूर्ण स्थलों को रामसर संधि के तहत रामसर स्थल के रूप में सूचित किया जाता है ताकि इन सभी का संरक्षण किया जा सके।
आप इमेज में, पिक्चर में यहाँ पर कुछ ऐसे रामसर स्थल को देख पा रहे होंगे, कुछ ऐसे रामसर प्लेसेस को देख पा रहे होंगे जहाँ पर पानी लगातार वर्ष भर या फिर कम से कम आठ माह के लिए भरा रहता है। ऐसे सभी स्थानों को दोस्तों रामसर सूची में शामिल किया जाता है। यहाँ पर कुछ ऐसी वनस्पतियाँ, ऐसे जीव जंतु, ऐसी प्रजातियाँ पाई जाती हैं जो कि विलुप्त होने की कगार पर हैं, लेकिन आर्द्र भूमि के क्षेत्र में ये जो प्रजातियां हैं वो निवास करती हैं, अपना संरक्षण करती हैं और अपनी प्रजाति को लुप्त होने से बचाती हैं। चलिए दोस्तों, अब इस टॉपिक से जुड़े हुए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम इस वीडियो लेक्चर में कवर करने वाले हैं और चलिए शुरुआत कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। आर्द्रभूमि हेतु प्रथम सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो आर्द्रभूमि यानी कि wetland के लिए जो फर्स्ट कन्वेंशन है ये कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था ईरान में। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ईरान के रामसर शहर में 2 फरवरी 1971 को आर्द्रभूमि के लिए प्रथम सम्मेलन आयोजित किया गया था और ये जो सम्मेलन है ये ईरान के शहर रामसर में हुआ, इसीलिए इसको रामसर सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। ईरान का रामसर शहर जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये जो शहर है ये कैस्पियन सागर के किनारे स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रामसर कन्वेंशन ने काम करना कब शुरू किया? तो रामसर कन्वेंशन जो है इसको लागू किया गया था 21 दिसंबर 1975 को। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत रामसर कन्वेंशन का हिस्सा कब बना? तो भारत यानी कि हमारा देश जो इंडिया है ये रामसर कन्वेंशन का हिस्सा 1 फरवरी 1982 को बना। Option number C is the correct answer. Option number C बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व का पहला रामसर स्थल कौन सा था? तो वर्ल्ड का फर्स्ट रामसर स्थल, रामसर साइट जो है ये था कोबर्ग प्रायद्वीप जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। इसी के साथ में ऑप्शन नंबर बी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोबर्ग प्रायद्वीप जो है ये एक प्रवाल भित्ति है और ये विश्व का पहला रामसर स्थल घोषित किया गया था। दोस्तों हम आपके लिए यहाँ पर बताना चाहते हैं, हमारे चैनल की करंट अफेयर्स की जो अपडेटेड ebook है ये ebook लॉन्च हो चुकी है। इस ebook में जैसे कि मैं आपको टॉपिक वाइज करंट अफेयर का एक टॉपिक पढ़ा रही हूँ रामसर साइट, इसी तरीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी जो टॉपिक है करंट अफेयर्स के, इनको इस बुक में इंक्लूड किया गया है। प्लस में आपको तेरह सौ प्लस में डिटेल एमसीक्यू भी इस ebook में प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो ebook है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इसकी लिंक आपको कहाँ मिल जाएगी? तो इस ebook की जो लिंक है ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहीं पर आपको एक व्हाट्सअप नंबर भी प्रोवाइड किया गया है। अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है बुक से रिलेटेड तो आप वहां जाकर उस व्हाट्सअप नंबर पर जाकर हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश में सबसे ज़्यादा रामसर स्थल है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसमें सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स है? तो ये है United Kingdom. Option number D जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यूनाइटेड किंगडम में एक सौ रामसर स्थल हैं। अगर बात करते हैं दूसरे नंबर पर कौन सा देश है, तो मेक्सिको जो है ये रामसर स्थल के मामले में दूसरा नंबर रखता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व आर्द्रभूमि दिवस जो है ये प्रत्येक वर्ष दो फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो फरवरी को प्रत्येक वर्ष जो विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है, तो इसी के लिए दो हज़ार बाईस में इस दिवस की थीम क्या थी? तो लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्रभूमि कार्रवाई, यानी कि wetland action for people and nature जो है ये दो हज़ार बाईस में इस दिवस की थीम रही है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक आर्द्रभूमि क्षेत्र वाला राज्य कौन सा है? तो हमारे देश का सर्वाधिक wetland एरिया वाला जो राज्य है, स्टेट है, ये गुजरात है। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं यहाँ के आर्द्रभूमि क्षेत्र की, तो चौंतीस हजार सात सौ वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र है ये गुजरात राज्य में आर्द्रभूमि क्षेत्र है और इसी के साथ में गुजरात जो है ये सर्वाधिक आर्द्रभूमि वाला राज्य बन गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल कौन सा है? तो हमारे देश का सबसे बड़ा रामसर स्थल यानी रामसर साइट जो है ये सुंदरवन wetland है। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा इसी के साथ में करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुंदरवन wetland जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है और ये भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल है। इसका क्षेत्र कितना है? तो चार हज़ार दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैला हुआ है और ये भारत का सबसे बड़ा मैंग्रोव वन भी है, इसको आप याद रखेंगे। पश्चिम बंगाल में दोस्तों दो रामसर स्थल हैं, कौन कौन से हैं? तो पूर्व कलकत्ता पूर्व कलकत्ता wetland है और सुंदरवन wetland, ये दोनों ही पश्चिम बंगाल के रामसर स्थल हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटा रामसर स्थल कौन सा है? तो हमारे देश का सबसे छोटा रामसर स्थल है रेणुका wetland. रेणुका wetland कहाँ पर स्थित है? तो ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसका क्षेत्र कितना है? तो लगभग जीरो दशमलव दो वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली रामसर साइट कौन सी है? तो ये जो क्वेश्चन है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो भारत की पहली रामसर साइट है चिल्का झील। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चिल्का झील जो है ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये ओडिशा में स्थित है। और इसी के साथ में दोस्तों हमारे देश का जो राजस्थान का केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य है इसको भी रामसर स्थल घोषित किया गया था। तो भारत के दो रामसर स्थल जो हैं ये सबसे पहले घोषित किए गए थे, जिनमें ओडिशा की चिल्का झील और राजस्थान का केवलादेव पक्षी अभ्यारण्य शामिल है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत में सबसे ज्यादा रामसर स्थल किस राज्य में है? तो हमारे देश में सबसे ज्यादा रामसर साइट जो है, रामसर स्थल है, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं कौन कौन से रामसर स्थल जो है ये उत्तर प्रदेश राज्य में है। ऊपरी गंगा नदी जिसको दो हज़ार पाँच में उत्तर प्रदेश राज्य से भारत का रामसर स्थल घोषित किया गया। इसके बाद में दोस्तों 2019 में छह रामसर स्थल बनाए गए। कौन कौन से? तो नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य, सांडी पक्षी अभ्यारण्य, समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, समन पक्षी अभ्यारण्य, इसी के साथ में पार्वती अर्गा पक्षी अभ्यारण्य, सरसई नावर झील जो है, इन सभी को 2019 में रामसर स्थल घोषित किया गया। इसी के बाद दोस्तों सुर सरोवर झील, जिसको कीथम झील भी कहा जाता है, ये 2020 में उत्तर प्रदेश राज्य से भारत का रामसर स्थल घोषित की गई। इसी के साथ में 2021 में हैदरपुर wetland और 2022 में यानी कि इसी वर्ष बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है, इन सभी को उत्तर प्रदेश से भारत के रामसर स्थल घोषित किए गए। इनकी संख्या कितनी है? तो 10 है। और इसी के साथ में जो उत्तर प्रदेश है ये सबसे ज्यादा रामसर स्थल वाला राज्य बन गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का सैंतालीसवां रामसर स्थल कौन सा है? तो ये जो क्वेश्चन है कई सारे एग्जाम में पूछा गया है। भारत का सैंतालीसवां रामसर स्थल ये कौन सा है दोस्तों? तो ये हैदरपुर wetland है। ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो हैदरपुर wetland है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है और इसको 2021 में भारत का सैंतालीसवां रामसर स्थल घोषित किया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, दो फरवरी 2022 को विश्व आर्द्रभूमि दिवस पर भारत के किन दो वन्यजीव अभ्यारण्य को रामसर साइट में शामिल किया गया? तो 2 फरवरी 2022 को प्रत्येक वर्ष विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी कि वर्ल्ड wetland डे मनाया जाता है। और इसी के दिन दोस्तों हमारे देश के दो वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य और बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य। इन दोनों को ही रामसर साइट में शामिल किया गया है। रामसर साइट की जो सूची है उसमें इन दोनों को ही सूचीबद्ध किया गया। तो इसी के साथ में ऑप्शन नंबर सी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जो बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है ये कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य जो है ये गुजरात का है और इन दोनों को वर्ल्ड wetland डे के अवसर पर नए रामसर स्थल घोषित किया गया। प्रत्येक वर्ष 2 फरवरी को दुनिया भर में यानी कि पूरे विश्व में वर्ल्ड wetland डे मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, जुलाई 2022 में भारत में कितने रामसर साइट नामित किए गए हैं? तो फ्रेंड्स रिसेंटली ही हमारे देश में 5 रामसर साइट नामित किए गए। इसी के साथ में ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए जान लेते हैं ये 5 रामसर स्थल कौन कौन से हैं। तो तमिलनाडु का करिकीली पक्षी अभ्यारण्य, पल्लीकरनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट और इसी के साथ में पिचवरम मैंग्रोव जो है ये 3 तमिलनाडु के रामसर स्थल घोषित किए गए। मिजोरम का पाला आर्द्रभूमि और मध्य प्रदेश का साख्य सागर जो है ये हमारे देश में 5 रामसर स्थल अभी रिसेंटली ही घोषित किए गए हैं, नामित किए गए हैं। चलिए इनसे जुड़ी हुई थोड़ी सी डिटेल को हम जान लेते हैं। तो करिकीली पक्षी अभ्यारण्य जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले में स्थित है और इकतीस इक्कीस हेक्टेयर क्षेत्र में ये फैला हुआ है।
नेक्स्ट है पल्ली करनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट, ये कहाँ पर स्थित है? तो ये तमिलनाडु के चेन्नई में स्थित है और ये एक मीठे पानी का दलदल है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं तो नेक्स्ट है पिचवरम मैंग्रोव। और पिचवरम मैंग्रोव ये कहाँ पर स्थित है? तो ये तमिलनाडु के कुड्डालोर जिले में स्थित है और ये जो मैंग्रोव है ये भारत के सबसे बड़े मैंग्रोव वनों में से एक है। ये कितने स्थान में फैला हुआ है? तो ये 1100 हेक्टेयर में फैला हुआ है। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट है पाला आर्द्रभूमि। पाला आर्द्रभूमि जो है ये मिजोरम राज्य में है और ये दोस्तों हरे भरे जंगलों से घिरा हुआ है और यहाँ पर जानवर और पक्षियों की विविधता में एक श्रृंखला भी पाई जाती है। नेक्स्ट है सांख्य सागर। सांख्य सागर जो है ये मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित माधव राष्ट्रीय उद्यान की सुंदर पारिस्थितिकी का एक अभिन्न अंग है। इसका नाम क्या है? तो सांख्य सागर झील है। चलिए दोस्तों, हमने जाना यहाँ पर हमारे देश में पांच नए रामसर स्थल के बारे में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वर्तमान में भारत में रामसर साइट कितने हैं? तो हमारे देश में अब रामसर साइट की जो संख्या है ये उनचास से बढ़कर चौवन हो गई है। ऑप्शन नंबर डी जो है ये बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जुलाई 2022 में पांच नए रामसर स्थलों को शामिल किया गया और इसके बाद में जो रामसर स्थल की संख्या है ये उनचास हो गई। इससे पहले कितने रामसर स्थल थे? तो उनचास थे। ये कब थे? तो 2 फरवरी 2022 की अगर हम बात करते हैं तो उस समय दो रामसर स्थलों की घोषणा की गई थी। इसी के साथ में रामसर स्थल की संख्या उनचास हो गई थी और अब पांच नए और रामसर स्थलों की घोषणा होने के बाद हमारे देश में रामसर स्थल की संख्या कितनी हो गई? तो ये चौवन हो गई है। इसको आपको याद रखना है। चलिए दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम डिस्कस करते हैं जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये आप सभी के लिए एक क्विक रिवीजन भी है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम डिस्कस करते हैं। तो 2019 से पहले 26 रामसर साइट थे। 2019 में सुंदरवन डेल्टा जो है इसको शामिल करने के बाद हमारे देश में रामसर साइट की जो संख्या है ये 27 हो गई और सुंदरवन डेल्टा जो है ये हमारे देश का सबसे बड़ा रामसर स्थल है। इसके बाद में 2020 में 15 नए रामसर साइट को शामिल किया गया, जिससे हमारे देश में रामसर साइट की जो संख्या है ये बढ़कर 42 हो गई। इसके बाद में 2021 में पांच नए रामसर क्षेत्र जो हैं ये शामिल किए गए और रामसर स्थल की जो संख्या है ये बढ़कर सैंतालीस हो गई। अब जब रामसर स्थल की संख्या 2021 में सैंतालीस थी, इसी के बाद में 2 फरवरी 2022 को दो नए रामसर क्षेत्र शामिल किए गए और इनकी संख्या बढ़कर उनचास हो गए। ये रामसर क्षेत्र कौन-कौन से थे? तो गुजरात का खिजरिया वन्यजीव अभ्यारण्य और उत्तर प्रदेश का वखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है इनको विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी 2 फरवरी के दिन इनको नए रामसर स्थल में घोषित किया गया और इसी के साथ में उनचास रामसर स्थल जो है ये हमारे देश में हो गए। और अब दोस्तों जुलाई 2022 में भारत में पांच नए रामसर स्थल शामिल किए गए और अब इनकी संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो 54 यानी कि चौवन हो गई है। ये रामसर स्थल कौन-कौन से हैं? तो तमिलनाडु के तीन रामसर स्थल हैं, करिकीली पक्षी अभ्यारण्य, पल्ली करनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट और इसी के साथ में पिचवरम मैंग्रोव जो है ये तमिलनाडु का है। मिजोरम की बात करते हैं तो पाला आर्द्रभूमि और मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो साख्य सागर जो है ये मध्य प्रदेश का रामसर स्थल है। चलिए दोस्तों, इनकी जो एक सूची है ये मैंने यहाँ पर तैयार की है। अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इस पूरी सूची को आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, उस पर मैं इसकी जो पीडीएफ है इसको मैं शेयर कर दूंगी। दोस्तों यहाँ पर मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि हमारे करंट अफेयर्स की अपडेटेड ebook लॉन्च हो चुकी है। इसकी लिंक जो है ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और ये जो ebook है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा चैलेंजिंग क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। ये जो क्वेश्चन है ये हमारी प्रीवियस वीडियो लास्ट सिक्स मंथ की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो वीडियो थी जो कि मैंने बनाई थी उससे ये क्वेश्चन लिया गया है। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों इस टॉपिक पर क्वेश्चन क्या है तो भारत की नई राष्ट्रपति कौन बनी है। भारत की जो नई राष्ट्रपति हैं इन पर सर ने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, तो अगर आप चाहें तो उस वीडियो को भी जाकर हमारे टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आपको दोस्तों क्वेश्चन में क्या करना है तो इसका आंसर आपको मेंशन करना है, ये किस पार्टी की उम्मीदवार है, मतदान कब हुआ, मतगणना कब हुई, इन्होंने शपथ कब ग्रहण की है और इससे पहले हमारे देश के चौदहवें राष्ट्रपति जो है वो कौन थे। ये सभी क्वेश्चन के आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। दोस्तों चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ में, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक पर आपके जितने भी एजुकेशन से रिलेटेड ग्रुप हो उन सभी में आप इस वीडियो को शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के इसी प्रकार के यूजफुल वीडियोस के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। दोस्तों मोर वीडियोज़ के लिए, इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप हमारी प्ले लिस्ट को भी ज़रूर विजिट करें। आपको प्ले लिस्ट में करंट अफेयर्स के लिए टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, लास्ट ट्वेल्थ मंथ की मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, लास्ट सिक्स मंथ की करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो आप चाहें इन सभी को देख सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।